हेलो एवरीवन, सो आज के इस क्लास में बिहार पीजीटी से रिलेटेड जीके जीएस के क्वेश्चंस की बात करने वाले हैं। टोटल क्वेश्चंस 50 रहने वाले हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चैनल का नाम है Goal2 success. अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से अपने स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। खिलाफत समिति का गठन कहाँ और कब हुआ था? खिलाफत समिति का गठन पूछा जा रहा है, कब और कहाँ हुआ था। सही क्या होगा यहाँ पर? सही हो जाएगा मार्च 1919 बॉम्बे में। मार्च 1919 बॉम्बे में हुआ था। ऑप्शन ए यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। अगर खिलाफत आंदोलन की बात होती है, ठीक है, आंदोलन का श्रेय किसको जाता है? खिलाफत आंदोलन का अली बंधुओं, जिसमें कि शौकत अली और मोहम्मद अली को श्रेय दिया जाता है, है ना, खिलाफत आंदोलन को शुरू करने का। चलिए आगे देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? अब यहाँ पर देखिए, प्रश्न को ध्यान से पढ़िए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष का नाम पूछा जा रहा है, कौन है? ठीक है, अब नाम देख लेते हैं। सरोजिनी नायडू, विजय लक्ष्मी पंडित, एनी बेसेंट, कादम्बिनी गांगुली ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या होगा यहाँ पर? सही क्या हो जाएगा? सही क्या होगा? एनी बेसेंट, एनी बेसेंट हो जाएगा। अब हर साल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की का कांग्रेस का क्या होता है? अधिवेशन होता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिवर्ष हर साल अधिवेशन होता है। तो एनी बेसेंट पहली महिला अध्यक्ष थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की। अब ये अधिवेशन किस नंबर का था? बत्तीसवां था। बत्तीसवां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन था। ठीक है, कब हुआ था? 26 से 29 दिसंबर, 26 से 29 दिसंबर 1917, 1917 में। ठीक है, और ये हुआ कहाँ था? कलकत्ता में। कहाँ हुआ था? कलकत्ता में हुआ था ये अधिवेशन, एनी बेसेंट वाला, जिसकी अध्यक्षता एनी बेसेंट ने की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का बत्तीसवां अधिवेशन था जो कि 26 से 29 दिसंबर 1917 में हुआ था कलकत्ता में। अब एक प्रश्न पूछा जाता है कि भारतीय जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? यहाँ पर केवल पूछा गया है पहली महिला अध्यक्ष, लेकिन पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी, इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है। तब हो जाएगा सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू ने 1925 में, 1925 में कानपुर में, कहाँ पर? कानपुर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो चालीसवां जो अधिवेशन था उसकी अध्यक्षता की थी। चालीसवें अधिवेशन की इन्होंने अध्यक्षता की थी सरोजनी नायडू की, और सरोजनी नायडू पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की। ठीक है, कंफ्यूज तो नहीं होंगे। चलिए आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गैस को हास्य गैस कहते हैं? Nitrous oxide, nitrogen peroxide, nitrogen nitric oxide. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? थर्ड का नाइट्स ऑक्साइड हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय सहयोग को सुरक्षित करने के लिए क्रिप्स मिशन किस वर्ष भारत में आया था? 1944, 1943, 1942 या फिर 1941 में। द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीय सहयोग को सुरक्षित करने के रूप में क्रिप्स मिशन कब भारत आया था? तो सही हो जाएगा 1942, 1942, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय कांग्रेस कार्यकारी समिति ने भारत छोड़ो नामक आंदोलन का अनुमोदन कहाँ किया था? वर्धा, नागपुर, मुंबई, दिल्ली। वर्धा, नागपुर, मुंबई, दिल्ली ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या होगा? सही क्या होगा यहाँ पर? सही हो जाएगा वर्धा में। ठीक है, चौदह जुलाई चौदह जुलाई 1942 को कांग्रेस कार्य समिति की बैठक वर्धा में होती है और यहीं पर कांग्रेस कार्य समिति द्वारा अंग्रेजों भारत छोड़ो प्रस्ताव भी पारित किया जाता है। ठीक है, और जिसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आज़ाद ने की थी। ठीक है, ये भी याद रखिएगा, 14 जुलाई 1942 को हुई थी कांग्रेस कार्य समिति की बैठक वर्धा में और यहीं से जो अंग्रेजों भारत छोड़ो प्रस्ताव है वो भी पारित किया जाता है। अब ये यहाँ पर ध्यान रखिएगा, आठ अगस्त आठ अगस्त 1942 में ये जो प्रस्ताव है अंग्रेजों भारत छोड़ो का वो स्वीकार कर लिया जाता है और उसके अगले दिन नौ अगस्त, अगले दिन 9 अगस्त 1942 में भारत अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन है वो शुरू हो जाता है। ठीक है, तो ये डेट्स याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। Land of the golden pagoda किसे कहा जाता है? म्यांमार, चीन, जापान, उत्तरी कोरिया। सही यहाँ पर क्या हो जाएगा? म्यांमार। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, नालंदा विश्वविद्यालय किसके लिए विश्व प्रसिद्ध है? चिकित्सा विज्ञान, रसायन विज्ञान, बौद्ध धर्म दर्शन या फिर तर्कशास्त्र। तो यहाँ पर बौद्ध धर्म दर्शन होगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, दुनिया के मजदूर एक, एकजुट हो जाओ, ये जो नारा है वो किससे संबंधित है? अमेरिकी क्रांति से, रूसी क्रांति से, जापानी क्रांति से, फ्रेंच क्रांति से। तो अभी आप लोग सब बता रहे होंगे ना, कार्ल मार्क्स ने कहा है दुनिया भर के मजदूरों एक हो जाओ। अब ये किससे, किस क्रांति से संबंधित है? अमेरिकी क्रांति, रूसी क्रांति, जापानी क्रांति या फिर फ्रेंच क्रांति, फ्रेंच रेवोल्यूशन। बताइए सही क्या होगा एट्थ का? एट्थ का हो जाएगा रूसी क्रांति, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नाइनटीन, नाइनटीन सेवनटीन में ये होती है, ठीक है, रूसी क्रांति 1917, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। कार्ल मार्क्स ने ये कहा था, नारा कार्ल मार्क्स ने दिया था। नेक्स्ट है मेघदूत का लेखक कौन है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट, क्या हो जाएगा? कालिदास, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है पुरंदर को, पुरंदर की जो संधि है वो किसके बीच हुई थी? मुगल और मराठा, पूर्वी गंग और चोल, बंगाल और राजपूतों के नवाब, अफगान और पुर्तगाली। मुगल और मराठा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और ये होती है 1665 में। संधि कब होती है मुगल और मराठा के बीच पुरंदर की? 1665 में होती है, 1665 में। नेक्स्ट है मंगोल के विरोध, मंगलोर के विरुद्ध किस युद्ध में ईस्ट इंडिया कंपनी ने आखिरकार विजय प्राप्त की थी? पहला आंग्ल मैसूर युद्ध, दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध, तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध या फिर चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध। सही क्या होगा? चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है लोहे को जिंक की परत के द्वारा संरक्षित करने की जो प्रक्रिया है वो इनमें से क्या कहलाती है? शमन, गैल्वनीकरण, जंग लगना या फिर धातुकर्म। सही क्या होगा यहाँ पर? गैल्वनीकरण होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, लोहे पर जंग लगने से इसमें बचाया जाता है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है सहसंयोजी आबद्ध को डैश कहा जाता है, आणविक बंध, प्रोटॉन बंध, केंद्रक बंध, इलेक्ट्रॉन बंध। सही क्या होगा? सही यहाँ पर क्या हो जाएगा? आणविक बंध हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या है? Propane, butane, methane, ethylene. Propane, butane, methane, ethylene options दिए गए हैं। राइट क्या होगा?
राइट क्या होगा यहाँ पर? मीथेन, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रच्छन्न बेरोजगारी को और किस नाम से भी जाना जाता है? अल्प रोजगार, संघर्ष संबंधी बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी या फिर चक्रीय बेरोजगारी। सही क्या होगा यहाँ पर? सही क्या होगा? अल्प रोजगार। ठीक है, जो प्रच्छन्न बेरोजगारी है ये ज़्यादातर भारत में कृषि क्षेत्रों में देखने को मिलती है। देख, जैसे कि आप लोग परिवार में देखेंगे खेती में कृषि कार्यों में दो तीन लोगों की ज़रूरत होगी, है ना, तो पूरा परिवार जुट जाता है, काम कराने लग जाता है। ठीक है, तो ये अल्प रोजगार ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा, कृषि क्षेत्रों में ये देखने को मिलता है। नेक्स्ट है, हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किस में देखा गया था? गेहूं, चावल, दाल, तिलहन। गेहूं, चावल, दाल, तिलहन ऑप्शंस दिए गए हैं। हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किस में देखा गया बताइए? सही क्या होगा यहाँ पर? सही क्या होगा बताइए? राइट क्या होगा यहाँ पर? देखिए अगर हरित क्रांति की बात करी जाए, ठीक है, जो हरित क्रांति है अगर उसकी बात की जाए, ये शुरू कब होती है? 1965, 1965। भारत में हरित क्रांति शुरू होती है 1965 से, ठीक है। और हरित क्रांति के बाद भारत में अगर हम सबसे ज़्यादा देखें, देखने की बात अगर हम कह करें कि किसकी पैदावार ज़्यादा देखने को मिली थी, हुई थी, जो गेहूँ उसकी बात करें उत्पादन में सर्वाधिक प्रगति अगर हम देखें उत्पादन में तो गेहूं की हुई थी, फिर उसके बाद चावल की हुई थी। लेकिन सर्वाधिक क्रांति का प्रभाव तिलहन में उस समय देखने को मिला था। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। फिर अगर हम हरित क्रांति के पश्चात, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, हरित क्रांति के पश्चात भारत में सर्वाधिक प्रगति जो हुई थी उत्पादन में, किस उत्पादन में हुई थी? गेहूं में हुई थी। और फिर उसके बाद हुई थी, इसका जो प्रभाव देखने को मिला था वो चावल में भी देखने को मिला था। फिलहाल यहाँ पर क्या है? तिलहन है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? 1905, 1931, 1947 या फिर 1942। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था?
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 1931 में। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। 5 मार्च 1931, ठीक है, 5 मार्च 1931 को ये समझौता है होता है, जिसे जो वायसराय थे लॉर्ड इरविन से, इरविन के साथ, तो ये जो समझौता जो हुआ था उसे गांधी इरविन समझौता कहा जाता है। ठीक है, और इस समझौते के तहत ही कांग्रेस को जो सविनय आंदोलन था, सविनय अवज्ञा आंदोलन, उसको रद्द करना पड़ा था, स्थगित करना पड़ा था। और इस सम, इस समझौते के तहत ही कांग्रेस दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने को तैयार भी हुई थी। और मुख्यतः अगर मुख्य तौर पर अगर हम सम, इस समझौते की बात करें तो ये गोलमेज गोलमेज जो सम्मेलन था उसमें कांग्रेस की भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए ही ये समझौता होता है। ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, नमक सत्याग्रह कहाँ पर समाप्त हुआ था? डांडी, सूरत, अहमदाबाद, साबरमती। कहाँ पर समाप्त हुआ था? तो डांडी में हुआ था। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, वातावरण की सबसे गर्म परत कौन सी होती है? थर्मोस्फीयर, ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फीयर या फिर मे, मेसोस्फीयर। सही क्या होगा? थर्मोस्फीयर, इसे तापमंडल भी कहा जाता है। थर्मोस्फीयर ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, सुल्तान रजिया के पिता, सुल्ताना रजिया के पिता कौन थे? इल्तुतमिश, बलबन, कैकुबाद, मोहम्मद तुगलक। सही क्या हो जाएगा? इल्तुतमिश हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और ये मध्यकालीन भारत की पहली महिला शासिका थी रजिया सुल्तान। ठीक है, मध्यकालीन भारत की पहली महिला शासिका रजिया सुल्तान थी। नेक्स्ट है, भारत में पहला एनालॉग कंप्यूटर किसने अभिकल्पित किया था? सुबोध चंद्र दासगुप्ता, समरेंद्र कुमार मित्रा, बिमल कुमार भट्टाचार्य, देव कुमार बोस। सही क्या होगा यहाँ पर? सही हो जाएगा समरेंद्र कुमार मित्रा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, सोने की शुद्धता मापी जाती है मीटर में, कैरेट में, वॉट में या फिर नॉट में। जो सोने की है गोल्ड, उसकी जो शुद्धता है वो किसमें मापी जाती है? सही क्या होगा? कैरेट होगा। और सबसे जो आ, कह लें हम जो शुद्ध है, है ना, शुद्धता, सोने की जो शुद्धता है, सबसे शुद्धतम रूप सोने का कितना कैरेट होता है? चौबीस कैरेट, चौबीस कैरेट में होता है। ठीक है, और भारत में सोने का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? कर्नाटक में। याद रखिएगा, कर्नाटक में सबसे ज़्यादा सोने का उत्पादन होता है भारत में।
ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, पटाखे के पटाखे के विस्फोट का उदाहरण है वाष्पन, दहन, वर्षण या अपघटन। तो दहन होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, ऊर्जा ज़रूरतों का 70 परसेंट डैश द्वारा पूरा किया जाना चाहिए, अमीनो एसिड द्वारा, वसा, लिपिड लिपिड या फिर कार्बोहाइड्रेट। जो एनर्जी है, ऊर्जा है, 70 परसेंट इनमें से किसके द्वारा पूरा किया जाना चाहिए? कार्बोहाइड्रेट्स। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, वह कौन सा चोल शासक था जो गंगा विजेता के नाम से प्रसिद्ध था? तो राजेंद्र चोल प्रथम हो जाएगा, राजेंद्र चोल प्रथम, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, पानी का पीएच कितना होता है? सात, पाँच, तीन, एक। पानी का पीएच कितना होता है? तो यहाँ पर सात हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, नींबू के रस का पीएच चार है, इसका अर्थ है कि यह डैश होता है, क्षारीय, अम्लीय, उदासीन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये अम्लीय होता है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, ब्रिटिशों के साथ अलीनगर की संधि पर किसने हस्ताक्षर किए थे? सिराजुद्दौला, मीर कासिम, अलीवर्दी खान, मीर जाफर। सही क्या होगा? सही क्या हो जाएगा यहाँ पर? सिराजुद्दौला, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में स्वदेशी आंदोलन के दौरान स्वराज ध्वज किसने डिजाइन किया था? बाल गंगाधर तिलक, रविन्द्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस। देखिए आंदोलन कौन था? स्वदेशी आंदोलन के समय भारत में स्वराज ध्वज, ध्वज का नाम क्या है? स्वराज ध्वज किसने डिजाइन किया था? सही क्या होगा यहाँ पर? सही क्या हो जाएगा यहाँ पर? महात्मा गांधी हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और इस ध्वज का रंग कितना था, कौन कौन सा था? तीन रंग में था ये ध्वज, लाल हरा पीला, लाल हरा पीला था, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, समतल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब सदैव होता है, उल्टा, सीधा, झुका या फिर मुड़ा। उल्टा, सीधा, झुका, मुड़ा। समतल दर्पण द्वारा बनने वाला जो प्रतिबिंब होता है वो क्या होता है? हमेशा सीधा होता है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुगल बादशाह अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? अजमेर में, जौनपुर में, सिकंदरा में, औरंगाबाद में। मुगल बादशाह अकबर का जो मकबरा है वो कहाँ पर है? वो हो जाएगा सिकंदरा में, ठीक है, आगरा के सिकंदरा गांव में है, ठीक है। इसका, इसके जो ये जो बादशाह है अकबर, इनका जो मकबरा है इसके निर्माण की ये जो मकबरा था, ठीक है, इसके निर्माण की योजना अकबर ने बनाई थी, लेकिन जो निर्माण है वो जहांगीर ने 1613 में किया था। 1613 ईस्वी में जहांगीर ने इसका निर्माण करवाया था। और ये जो मकबरा है वो, वो कितने मंजिलें हैं इस मकबरे में? पाँच मंजिलें हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निम्न में से कौन संथाल विद्रोह के एक नेता थे? स्वामी विवेकानंद, सिद्धू मांझी, बी आर अंबेडकर, सूर्य सेन। सही क्या होगा? संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? सिद्धू मांझी, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो संथाल विद्रोह है वो 1855 से 1856, ठीक है, जो संथाल विद्रोह का समय का क्या था? 1855 से 1856 था, ठीक है। सिद्धू और कान्हू इसके क्या थे? कान्हू इसके नेता थे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, भारत में किस खाद्यान्न में सोने के भंडार पाए जाते हैं? जादूगुड़ा, नोआमुंडी, कोलार, सिंहभूम। सही क्या होगा? सही होगा कर्नाटक राज्य के कोलार में, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक है? कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक पूछा जा रहा है। ऑप्शंस दिए गए हैं तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल, कर्नाटक। सही क्या होगा यहाँ पर? सही हो जाएगा कर्नाटक, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक। नेक्स्ट है, हीरे का उत्पादन करने वाला भारत का एकमात्र राज्य कौन सा है? भारत का एकमात्र राज्य है जो हीरे का उत्पादन करता है। आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश। सही क्या हो जाएगा? एमपी के पन्ना जिला, एमपी का जो पन्ना जिला है उसमें होता है, ठीक है। मध्य प्रदेश ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्न झीलों में से कौन सी बिहार में स्थित है? सांभर झील, अनुपम झील, कामा झील, सुखाना झील है। सही क्या होगा यहाँ पर? अनुपम झील, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विक्ट्री द सिटी पुस्तक संबंधित है सलमान रुश्दी, प्रिंस हैरी, नीरज कुमार, संजीव सन्याल। सही क्या होगा यहाँ पर? सही क्या होगा?
सलमान रुश्दी। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। विक्ट्री द सिटी ये बुक किसकी है? सलमान रुश्दी की है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, बिहार में सबसे ठंडा वाला जिला है किशनगंज, कैमूर, गया, मुजफ्फरपुर। सबसे ठंडा जिला पूछा जिया पूछा जा रहा है बिहार का कौन सा है, तो गया हो जाएगा। गया बिहार का सबसे ठंडा वाला जिला है। नेक्स्ट है, बिहार में सबसे बड़ा नगर है भागलपुर, दरभंगा, मधुबनी, पटना। बिहार का जो सबसे बड़ा नगर है वो कौन सा है? पटना है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ है बौद्ध मठ, देवताओं की भूमि, हरियाली का प्रदेश, आर्य प्रदेश। बिहार शब्द का अर्थ क्या है? बौद्ध मठ। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, बिहार में नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ। कब आरंभ हुआ था बिहार में नमक सत्याग्रह? तो 15 अप्रैल 1930, 15 अप्रैल 1930 हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, बिहार का पृथक प्रांत के रूप में गठन की मांग कब प्रस्तुत की गई? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? 1906, 1906 में हुई थी। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक पूछे जा रहे हैं कौन है? बाबूजी प्रसाद, बाबू गोपाल, बाबू माहेश्वर प्रसाद या फिर बाबू राम प्रसाद। तो यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा बाबू माहेश्वर प्रसाद। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था? हरिपुरा, रामगढ़, गया, पटना। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो 1922 में अधिवेशन हुआ था वो बिहार के किस स्थान पे हुआ था? तो वो हुआ था गया में, बिहार के गया में हुआ था 1922 वाला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन। उन्नीस सौ सी सॉरी उन्नीस ये क्या हो जाएगा? 1922 का अधिवेशन गया में हुआ था। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, पटना को प्रांतीय राजधानी बनाया गया था शेरशाह द्वारा, हुमायूं के द्वारा, अकबर के द्वारा या फिर जहांगीर के द्वारा। सही क्या होगा? पटना को प्रांतीय राजधानी किसने बनाया था? शेरशाह ने बनाया था। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट बनाया, राइट हो जाएगा और ये हो जाएगा 1540, ठीक है, 1540 हो जाएगा यहाँ पर राइट, ऑप्शन ए राइट होगा यहाँ। नेक्स्ट है, नालंदा विश्वविद्यालय का वैभव किसके हाथों नष्ट हुआ? बख्तियार खिलजी, इब्राहिम लोदी, हुमायूं या फिर इनमें से कोई नहीं। जो नालंदा विश्वविद्यालय है उसका वैभव किसके हाथों नष्ट हुआ था? यहाँ पर प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? बख्तियार खिलजी। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, आम की वह प्रजाति जो केवल बिहार में ही उपजाई जाती है, बिहार में ही पाई जाती है और कहीं नहीं। दशहरी, जरदालू, लंगड़ा, सफ़ेदा। सही क्या होगा? सफ़ेदा होगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, संपूर्ण बिहार राज्य स्थित है मैदानी क्षेत्र में, ताल क्षेत्र में, पठारी क्षेत्र में या फिर इनमें से कोई नहीं। सही क्या हो जाएगा? मैदानी क्षेत्र। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, इनमें से किस फसल का उत्पादन बिहार, किस फसल में, किस फसल का अगर उत्पादन की हम बात करें तो उसमें बिहार देश में, भारत में अग्रणी है? चावल में, गन्ना में, मखाना में या फिर बांस में? इनमें से किस फसल के उत्पादन में बिहार देश में यानी भारत में अग्रणी है? मखाना हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। एंड लास्ट क्वेश्चन है, बिहार में जो डालमिया नगर है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? रेशम के लिए, जूट के लिए, चमड़ा के लिए या फिर सीमेंट के लिए? तो यहाँ पर सही क्या होगा? जो बिहार का डालमिया नगर है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? चमड़ा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिए। Thank you.